गर्भ में परीक्षित की रक्षा कुंती के द्वारा भगवान की स्तुती और युधिश्थिर का शोप प्रिय मित्रो नमस्कार आप सुन रहे हैं संपूर्ण श्रीमत भागवत महापुरान की कथा लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेर अपने मित्रों के साथ करें धन्यवाद सूत जी कहते हैं इसके बाद पान्डव श्री कृष्ण के साथ जलांजली के इच्छुक मरे हुए स्वजनों का तरपन करने के लिए स्त्रियों को आगे करके गंगातट पर गए वहां उन सबने मृत बंधों को जलदान दिया और उनके गुनों का स्मरण करके बहुत विला संधारी, कुंती और द्रौपदी सब बैठ कर मरे हुए स्वजनों के लिए शोप करने लगे भगवान श्री कृष्ण ने धौम्यादी मुनियों के साथ उनको सांत वना दी और समझाया कि संसार के सभी प्राणी काल के अधीन हैं मौत से किसी को कोई बचा नहीं सकता इस प इक्षीन हो गई थी उन दूष्ट राजाओं का बद कराया साथ ही युधिष्ठिर के द्वारा उत्तम सामगरिओं से तथा पुरोहितों से तीन अश्वमेध यग्य कराये इस प्रकार। पुधिश्थिर के पवित्र यश को सोयग्य करने वाले इंद्र के यश की तरह सब और फैला दिया इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने वहां से जाने का विचार किया। देवाधिदेव जगदीश्वर आप महायोगी हैं आप मेरी रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए आपके अतरिक्त इस लोक में मुझे अभय देने वाला और कोई नहीं है। भग्त वत्सल भगवान श्री कृष्ण उसकी बात सुनते ही जान गए कि अश्वत्था माने पांडवों के वन्श को निर्भीज करने के लिए ब्रहमास्त्र का प्रयोग किया है। अनकजी उसी समय पांडवों ने भी देखा की जलते हुए पांच बान हमारी ओर आ रही हैं। इसलिए उन्होंने भी अपने अस्त्र उठा लिये सर्वशक्तिमान भगवान श्री कृष्ण ने अपने अनन्य प्रेमियों पर शर्णागत भक्तों पर बहुत बड़ी विपत्ती आई जानकर अपने निज अस्त्र सुदर्शन चक्र से उन निज जनों की रक्षा की योग श्री कृष्ण समस्त प्राणियों के हृदय में विराजमान आत्मा है उन्होंने उत्तरा के गर्भको पांडवों की वंश पर्मपरा चलाने के लिए अपनी माया के कवच से ढख दिया शौनकजी यद्यपी ब्रहमास्त्र अमोग है और उसके निवारण का कोई उपाय भी नहीं है फिर भी भगवान श्री कृष्ण के टेज के सामने आकर वह शांत हो गया यह कोई आश्चर्य की बात नहीं समझनी चाहिए क्योंकि भगवान तो सरवाश्चर्य में है वे ही अपनी निच शक्ती माया से स्वय अजन्मा होकर भी इस संसार की स्रिष्टी रक्षा औ लगे तब ब्रहमास्त्र की ज्वाला से मुक्त अपने पुत्रों के और द्रौपदी के साथ सती कुंती ने भगवान श्री कृष्ण की इस प्रकार स्थुती की कुंती ने कहा आप समस्त जीवों के बाहर और भीतर एकरस्थित हैं फिर भी इंद्रियों और वृत्तियों से देखे नहीं जाते क्योंकि आप प्रकृति से परे आदिपुरुष परमेश्वर हैं मैं आपको नमस्कार करती हूँ इंद्रियों से जो कुछ जाना जाता है उ कैसे जान सकती हूँ जैसे मूड लोग दूसरा भेश धारन किये हुए नट को प्रत्यक्ष देखकर भी नहीं पहचान सकते वैसे ही आप दीखते हुए भी नहीं दीखते आप शुद्ध हर्द्यवाले विचार्शी जीवन मुक्त परमहनसों के हरिदय में अपनी प्रेम्मई भक्ति का स्रिजन करने के लिए अवतीर्ण हुए हैं फिर हम अलप बुद्धी स्त्रिया आपको कैसे पहचान सकती हैं आप श्री कृष्ण वासुदेव देवकी नंदन नंद गोप के लाडले लाल गोविंद को हमारा ब परंकमलों में कमल का चिन है श्री कृष्ण ऐसे आपको मेरा बार बार नमस्कार है रिशीकेश जैसे आपने दुष्ट कंस के द्वारा कैड की हुई और चिरकाल से शोकगरस्ट देवकी की रक्षा की थी वैसे ही पुत्रों के साथ मेरी भी आपने बार बार विपत्तियों से रक्षा की है आप ही हमारे स्वामी हैं आप सर्वशक्तिमान है श्री कृष्ण कहा तक गिनाव विश से लाक्षाग्रे की भयानक आग से पिडिम आधी राक्षसों की दृष्टि से दुष्टों की द्यूतसभा से वनवास की विपत्तियों से और अनेक बार के आती रहें क्योंकि विपत्तियों में ही निश्चित रूप से आपके दर्शन हुआ करते हैं और आपके दर्शन हो जाने पर फिर जन्मुम्रित्यूके चक्कर में नहीं आना पड़ता उंचे कुल में जन्म, एश्वर्य, विद्या और संपत्ति के कारण जिसका धमंड रहा है, वह मनुष्य तो आपका नाम भी नहीं ले सकता, क्योंकि आप तो उन लोगों को दर्शन देते हैं, जो अकिंचन हैं, आप निर्धनों के परम धन हैं, माया का प्रपंच आपका स्पर्ष भी नहीं कर सकता, आप अपने आप में ही विहार करने वाले परम शान्तस् कैवल्य मोक्ष के अधिपती हैं, आपको मैं बार-बार नमस्कार करती हूँ, मैं आपको अनादी, अनंत, सर्वव्यापक, सब के नियंता। कालरूप परमेश्वर समझती हूँ, संसार के समस्थ पदार्थ और प्राणी आपस में टकरा कर विशमता के कारण परस पर बिरुद्ध हो रही हैं। और न कर्म ही करते हैं, फिर भी पशुपक्षी, मनुष्य, विश्य, जल्चर आदी में आप जन्म लेते हैं और उन योनियों के अनुरूप दिव्यकर्म भी। आपने अपने मुख को नीचे की ओर जुका लिया था आपकी उस दशा का लीलाचबिका। ध्यान करके मैं मोहित हो जाती हूँ भला। पूर्वजन्म में सुथ्पा और प्रिश्णी के रूप में आप से यही वर्दान प्राप्त किया था। इसलिए आप अजन्मा होते हुए भी। जगत के कल्यान और दैतियों के नाश के लिए उनके पुत्र बने हैं। कुछ और लोग यों कहते हैं कि यह पृत्वी दैतियों के अत्यंत भार से समुद्र में डूपते हुए जहाज की तरह डगमका रही थी, पीडित हो रही थी। तब ब्रह्मा की प्रार्थना से उसका भार उतारने के लिए ही आप प्रकट हुए कोई महापुरुष यों कहते हैं कि जो लोग इस संसार में अज्यान, कामना और कर्मों के बंधन में जकडे हुए पीडित हो रही हैं। उन लोगों के लिए श्रवन और स्मरण करने योग्य लीला करने के विचार से ही आपने अवतार ग्रहन किया है। आपके चरंकमलों के अतिरिक्त हमें और किसी का सहारा नहीं है। प्रित्वी के राजाओं के तो हम योगी विरोधी हो गए हैं जैसे जीव के बिना इंद्रिया शक्तिहीं हो जाती हैं। वैसे ही आपके दर्शन बिना यदुवन्शियों के और हमारे पुत्र पांडवों के नाम तथा रूप का अस्तित्व ही क्या रह जाता है। गदाधर आपके विलक्षन चरण चहनों से चहनित यह कुरुचांगल देश की भूमी आज जैसी शुभाय मान हो रही है। वैसी आपके चले जाने के बाद न रहेगी आपकी द्रिष्टी के प्रभाव से ही यह देश पकी हुई फसल तथा लतावरिक्षों से समरिध हो रहा है। श्रीक्रिष्ण जैसे गंगा की अखंड धारा समुद्र में गिरती रहती है। वैसे ही मेरी बुद्धी किसी दूसरी ओर न जाकर आपसे ही निरंतर प्रेम करती रहे श्रीक्रिष्ण। इस प्रकार कुंती ने बड़े मधुर शब्दों में भगवान की अधिकांश लीलाओं का वर्णन किया। सब सुनकर भगवान श्रीक्रिष्ण अपनी माया से उसे मोहित करते हुए से मंद मंद मुस्कराने लगे। उन्होंने कुंती से कह दिया अच्छा ठीक है और रत के स्थान से वे हस्तिनापुर। लोट आये वहा कुंती और सुभद्रा आदी देवियों से विदा लेकर जब वे जाने लगे। तब राजा युधिष्ठिर ने बड़े प्रेम से उन्हें रोक लिया राजा युधिष्ठिर को अपने भाई बंधों के मारे जाने का बड़ा शोक हो रहा था भगवान की लीला का मर्म जानने वाले व्यास आदी महर्शियों ने और स्वय अद्भुत चरित्र करने वाले भगवान श्री कृष्ण ने भी अने को इतिहास कहकर उन्हें समझाने की बहुत चेश्टा की परंतु उन्हें सांत्वना न मिली उनका शोक न मिटा शौनकादी रिशियो धर्म पुत्र राजा युधिष्ठिर को अपने स्वजनों के वद से बड़ी चिंता हुई वे एक अक्षोहिनी सेना का नाश कर डाला मैंने बालक, ग्राहमन, संबंधी, मित्र, चाचाताउ, भाई बंधु और गुरुजनों से द्रोह किया है करोडों बरसों से भी नरक से मेरा चुटकारा नहीं हो सकता यद्यपी शास्त्र का बचन है कि राजा यदी प्रजा का पालन करने के लिए धर्म युद्ध में शत्रों को मारे तो उसे पाप नहीं लगता, फिर भी इससे मुझे संतोष नहीं हो तास्त्रियों के पती और भाई बंधुओं को मारने से उनका मेरे द्वारा यहां जो अपराध हुआ है, उसका में ग्रिहस्थोचित यग्यागादिकों के द्वारा मारजन करने में समर्थ नहीं हूँ जैसे कीचर से गंदला जल स्वच नहीं किया जा सकता, मदिरा से मदिरा की, अपवित्रता नहीं मिटाई जा सकती, वैसे ही बहुत से हिंसाभुल यग्यों के द्वारा एक भी प्राणी की हत्या का प्रायश्चित नहीं किया जा सकता